आप लोगों के सामने अगेन मैं हाजिर हूं, प्रेजेंटेशन मेरा लेकिन इंटरव्यू अटेम्प्ट किसी और का लेके। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने रखने से पहले आप लोगों को एक बात और बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं कि ये जो इंटरव्यू क्रैकर सीरीज है और मेरा जो लाइव इंटरव्यू सीरीज है, ये दोनों के दोनों सीरीज उन जॉब सीकर, चाहे वो फ्रेशर हैं चाहे वो एक्सपीरियंस्ड हैं, उन जॉब सीकर को समर्पित जो या तो पहली जॉब की तलाश में या ऑलरेडी एक्सपीरियंस्ड हैं, जॉब को स्विच करने की तलाश में MIS interview questions YouTube पे जाके लिखते हैं कि उससे रिलेटेड क्वेश्चन मिल जाए, तो ये आप लोगों को समर्पित है। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, इस सीरीज में वो चुनिंदा क्वेश्चन को मैं इकट्ठा करके आप लोगों के सामने लेके आता हूं, जो सिर्फ ये मेरी सोच नहीं है, ना जाने मेरे ही कितने स्टूडेंट हैं जो इंटरव्यू दे के आते हैं, मुझसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, वही मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट करता हूं। साथ के साथ मेरे खुद फ्रेंड, बहुत सारे लोग, मेरा खुद का अपना एक्सपीरियंस, मैं वो सारी चीजें एक साथ कंबाइन करके आपके सामने रखने की कोशिश करता हूं। तो आप लोगों से पहले गुजारिश है कि जो मेरे दूसरे प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने सीक्वेंस में वीडियोस अपलोड कर किया है, कॉन्सेप्ट पहले सीखिए। जब आपको कॉन्सेप्ट आने लगेगा फिर वापिस आइए इंटरव्यू क्रैकर में और फिर एक से एक क्वेश्चन, उन चुनिंदा बेहतरीन क्वेश्चन का सामना कीजिए पहले खुद से यहां से। और इतने सारे क्वेश्चन के प्रैक्टिस करने के बाद जब आप इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे तो मैं ये गारंटी दे रहा हूं कि अगर एक्सेल के राउंड में आप कहीं भी बाहर हो जाएं तो हो ही नहीं सकता। ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा, ऐसा किसी भी टाइप का क्वेश्चन नहीं होगा जो इस इंटरव्यू क्रैकर सीरीज में मैं ना लेकर आऊं। तो अब हम लोग चलते हैं अनिका जोशी से जो पहला सवाल पूछा गया था इंटरव्यू देने के दौरान, वो सवाल आप लोगों के सामने रखता हूं, आप भी साथ के साथ अटेम्प्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए Innozant चैनल को और बेल आइकन को दबाइए एक्सेल और करियर मोटिवेशन वीडियोस देखने के लिए।
ये रहा सवाल नंबर वन, ये रहा डेटा सेट और इस डेटा सेट के बेस पे डेटा देख लीजिए पहले कैसा है। ये रहा डेटा, इसका एंड ही नहीं है, ठीक है। इस डेटा के बेस पे इनको बोला गया था कि मैम ये रहा आपका डेटा सेट है ना, सोर्स डेटा, और यहां पे आपको आउटपुट निकालना है, ठीक है। तो अनिका ने कैसे अटेम्प्ट किया था, उनका अटेम्प्ट मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले उन्होंने बोला सर पास किया वी लुकअप, लुकअप की वैल्यू कौन, तो लुकअप की वैल्यू ये है ना, और उन्होंने बोला सर इसको फ्रिज करना भी जरूरी है क्योंकि नहीं तो जब मैं राइट की तरफ इसको कॉपी करूंगी तो वो वहां से डॉलर नहीं लगा रहेगा तो वो छोड़ देगा उसकी लुकअप वैल्यू को। तो lookup value comma table array, जब मैंने सर वी लुकअप चलाया, आप लोगों के जहन में भी चल रहा होगा सर यहां वी लुकअप ही क्यों चलाया, ये तो गलत कर रहे हो आप, ठीक है, यहां तो ये एच लुकअप का क्वेश्चन है। तो अनिका ने इसको वी लुकअप से कैसे किया वो भी बता देता हूं। यहां पे जहां टेबल एरे मांग रहा है वहां पे उन्होंने थोड़ी सी चालाकी कर दी, क्या दिक्कत है, transpose, ठीक है, तो उन्होंने पास किया transpose और ऐसे टेबल एरे ले लिया गया। ठीक है, फ्रिज ब्रैकेट बंद। अब बात करें कॉमा, अब कॉलम का इंडेक्स नंबर, तो यहां उन्होंने पास किया कॉलम, ठीक है, और रेफरेंस में कर्सर रख दिया बी वन पे, मतलब सेकंड कॉलम की वैल्यू हमें चाहिए, है ना। ब्रैकेट बंद, कॉमा जीरो और ब्रैकेट बंद, और यहां एंटर से काम नहीं चलेगा। आपने अंदर में क्या लगा रखा है, transpose, वो कौन सा फंक्शन है, एरे का फंक्शन है, तो यहां इसको एरे जैसे बिहेव कराना होगा। कंट्रोल शिफ्ट और एंटर प्रेस करना होगा। आ गया जी। अब यहां से यहां कॉपी कर लीजिए, कोई इशू नहीं है। यहां से यहां तक कॉपी, ये डेटा कर दिया कंट्रोल डी, और साथ के साथ इधर भी कॉपी कंट्रोल आर। ये रहा आपके सामने आउटपुट, जिस तरीके से उन्होंने अटेम्प्ट किया था, ये देख लीजिए। ठीक है, उम्मीद है आप लोगों ने भी अटेम्प्ट किया होगा। साथ के साथ नहीं तो जब टाइम मिले तो सिर्फ ये वीडियो देखना नहीं है, रोज डेली प्रैक्टिस में शामिल कीजिए इन क्वेश्चंस को। ऐसा कौन सा इंटरव्यू में अनोखा क्वेश्चन आता है जो हमसे होगा नहीं यार, है ना। तो आपसे वो हर क्वेश्चन होगा जो इंटरव्यू में आएगा, लेकिन तब आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे जब इसके साथ डेली लाइफ में आपको खेलना आएगा। ठीक है, तो डेली का प्रैक्टिस का उसूल बनाइए और फिर देखिए कि ऐसा कैसे कहते हैं आप कि सर ये समझ में नहीं आया। अब क्वेश्चन नंबर टू में उनसे पूछा गया था कि count all pen which quantity is greater than ten. लेकिन आप लोगों को एक चीज याद रखना है कि ये जो पेन है, इस पेन से मतलब सिर्फ ये पेन भी नहीं है, इस पेन से मतलब ये भी और ये रेड पेन भी, साथ के साथ ये ब्लैक पेन भी, ये सारे पेन ही तो हैं। तो आपको सारे को कंसीडर करना है। सबसे पहले यहां पे पास किया उन्होंने इक्वल टू countifs, ठीक है। सबसे पहले क्राइटेरिया रेंज वन, ये है criteria range one, simple, comma, जहां पे मांग रहे हैं ना क्राइटेरिया वन, यहां पे क्राइटेरिया वन में क्या पास किया उन्होंने, देखो यहां पे बनाया एरे, और उसके बाद पहला क्राइटेरिया तो हो गया पेन, कॉमा, दूसरे क्राइटेरिया में डबल कोट्स में स्टार, उसके बाद पहले स्पेस और फिर लगा दिया पेन। इससे क्या फायदा होगा, देखिए तो क्या फायदा होगा। पेन तो जहां जहां उसको पेन मिलेगा उसको भी पिक कर लेगा, साथ के साथ आपने क्या पास किया, स्टार का मतलब होता है ऑल, उसका पहले स्पेस लगा होना चाहिए, उसके बाद पेन, तो उठा लेगा ना, रेड पेन ब्लैक पेन किसी को पिक कर लेगा। उसके बाद कॉमा क्राइटेरिया रेंज टू, ये रहा criteria range two, comma criteria two, तो ये रहा ग्रेटर देन इक्वल टू टेन, ये सेकंड क्राइटेरिया है, ब्रैकेट बंद किया जाएगा। लेकिन साथ के साथ एक काम और करना होगा, यहां पे बाहर पास कर दीजिए सम, उसका काउंट चाहिए ना, तो सम और यहां ब्रैकेट फिर से बंद।
अब एंटर। ऐसे लोग पांच हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया था उनसे create a report to show month wise revenue, ठीक है जी, और साथ के साथ ग्रैंड टोटल का परसेंटेज चाहिए इनको और ईयर का परसेंटेज चाहिए। तो कैसे उन्होंने किया अटेम्प्ट वो देखिए। सबसे पहले कर्सर यहां रखा जाएगा, ऑल्ट एन वी पास कर दिया और एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे चले जाइए और यहां पे यही बना लेते हैं हम तो, तो रेवेन्यू मंथ वाइज, तो पहले डेट को उठा के किसमें रख देते हैं, रो में रख देते हैं, है ना, ठीक है, ऐसे आ गया रो के अंदर। लेकिन इसको हमें पहले ग्रुप करना होगा, तो राइट क्लिक किया जाएगा और पहले इसकी ग्रुपिंग कर देते हैं। कौन सा, मंथ वाइज ग्रुपिंग कर दीजिए। ओके हो गया जी, ये हो गया हमारा बारह महीने का डेटा और रेवेन्यू को उठा कर रख दिया वहां पे वैल्यू के अंदर। आप चाहें तो यहाँ पे ईयर भी रख सकते हैं, इस तरीके से राइट क्लिक ग्रुप कर देते हैं, ईयर भी हम ले लेते हैं, उससे और थोड़ा सा क्लियर दिखेगा। लेकिन ये लेआउट बढ़िया नहीं लग रहा है, आपको क्या करना चाहिए, राइट क्लिक करके इसको ले लीजिए आप, पिवोटल ऑप्शन में चले जाइए और डिस्प्ले में जाके यहां से क्लासिक ले लेंगे तो ये थोड़ा सा बढ़िया दिखेगा, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, ठीक है। तो ये आ गया। उसके बाद फिर से अगेन रेवेन्यू को उठाया उन्होंने और फिर से रख दिया यहां पे, और यहां पे क्या चाहिए उनको, अब चाहिए ग्रैंड टोटल का परसेंटेज। तो ग्रैंड टोटल का परसेंटेज निकालने के लिए यहां पे क्लिक किया गया होगा और चले जाएंगे वैल्यू फील्ड सेटिंग, और यहां से देखिए तो वैल्यू फील्ड सेटिंग में क्या रखा हुआ है, यहां पे show value as percentage of grand total, इस तरीके से उन्होंने ले लिया। ये हो गया, किसका परसेंटेज है ये, ये परसेंटेज ऑफ ग्रैंड टोटल हो गया। ये परसेंटेज निकाल लेने के बाद अब उनको फिर से क्या चाहिए होगा, उनको चाहिए था परसेंटेज ऑफ ईयर, तो फिर से रेवेन्यू को उठा कर रख दिया उन्होंने, फिर से इसी वैल्यू फील्ड सेटिंग पे गई होंगी और रेवेन्यू पे जाके, रेवेन्यू पे ऑलरेडी है, और यहां पे show value as, show value as, और यहां पे percentage of parent row total, ये है percentage of parent row total. Okay किया, ये है आपका परसेंटेज ऑफ ईयर कहलाएगा। ये ये निकल गया आपका परसेंटेज ऑफ ईयर का परसेंट दिखा है ना, ये देखिए ना, जो भी ईयर है जनवरी तो जनवरी का परसेंटेज फेब, तो ये टोटल हो गया ना 51% इस साल में, और ये आपका है 48.24% टोटल 100% हो गया, ठीक है। लेकिन ये जो है ये percentage of parent row total है, याद रहे। आपको यहां पे देखने में एक ही जैसा लग रहा होगा, बट ये एक ही नहीं है, ये इस पर्टिकुलर रो के बेस पे परसेंटेज निकाल रखा है, ठीक है। तो ये है हमारा percentage of parent row total, ठीक है। तो उन्होंने इस तरीके से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया, जो पूछा गया है वही तो आंसर दिया है। देखिए ना, percentage of grand total, percentage of year, ये निकल गया परसेंटेज ऑफ ईयर और ग्रैंड टोटल। अब इस क्वेश्चन को देखिए, ऑफिस टाइमिंग दे दिया गया है, 9 से 5 का शिफ्ट है और इतने सारे तामझाम करने हैं इसमें। तो सबसे पहले इस टाइम में से इन टाइम निकालिए, कैसे, इक्वल टू पास कर दीजिए लेफ्ट, ये रहा text, comma number of character जहां मांग रहा है फाइंड, ब्रैकेट के अंदर डबल कोट्स में पहले स्पेस लगा दीजिए, फिर लिख दीजिए 2 और फिर से स्पेस। तो सब में कॉमन है 2, इसलिए मैंने पहले 2 को ही पकड़ लिया, कहानी खत्म। कॉमा किसमें से, इसमें से ब्रैकेट बंद माइनस वन ब्रैकेट बंद, ये रहा आपका निकल गया टाइम इन टाइम, ये रहा, ठीक है। उसी तरीके से आउट टाइम, ये रहा राइट पास करेंगे, इसमें टेक्स्ट ले लिया जाएगा, कॉमा लेंथ, किसका लेंथ जी, इसका length minus find bracket start, और यहां पे डबल कोट से वही सेम काम, एक ही क्वेश्चन में सारे टेक्स्ट निपटा दिए, देख लीजिए आप ध्यान से, कॉमा विद इन टेक्स्ट कौन सा, ये ब्रैकेट बंद माइनस टू होगा इसमें, ब्रैकेट बंद, और ये रहा आपके सामने, ये निकल गया क्या, अब निकल गया आउट टाइम। अब टोटल आवर्स तो सिंपल हो गया, इक्वल टू डी फोर, लेकिन सीधे डी फोर में नहीं, पीछे स्पेस लगा हुआ है, तो यहां पास करेंगे पहले ट्रिम के साथ डी फोर। देख रहे हैं कितना आफत कर रखा है, पूरा टेक्स्ट फंक्शन एक में ही निपटा दिया, माइनस ट्रिम और सी फोर, ऐसे करें, ये देखिए अब आया, ये निकल गया आपका टोटल आवर्स। उसके बाद इक्वल टू निकाल दीजिए यहाँ पे आवर्स, और कौन सा आवर में ले लेंगे ये, और साथ के साथ मिनट, तो मिनट में हो गया वही इस तरीके से, ठीक। और अब काउंट करना है आपको ओटी कि ओवर टाइम इन्होंने कितने देर का किया है, तो वो कैसे करेंगे, ऑलरेडी हमारे पास रिक्वायर्ड टाइम है यहाँ पे, ठीक है। अब पास करेंगे इक्वल टू इफ, यदि ये जो रिक्वायर्ड टाइम है ये ग्रेटर देन कितने हो जाए, इसके टोटल आवर्स से ज्यादा हो जाए, ठीक, तो नल, नहीं तो ई फोर माइनस आपका एफ फोर, ब्रैकेट बंद और एंटर। यहां पे तो कुछ भी नहीं आएगा, यहां आएगा, ये आ गया ना साढ़े आठ, तो थर्टी मिनट यहां पे एक्स्ट्रा किया ना उन्होंने, और यहां पे तो पांच घंटे ज्यादा काम किया है, तो ये आपने निकाल दिया ओटीआर्स, ठीक है। इस तरीके से ये थोड़ा सा इन्होंने एक ही क्वेश्चन में टेक्स्ट पूरा फंक्शन को निपटाने की कोशिश की। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया था कि get random character upper case A to Z, A to Z, A से लेके जेड तक का रैंडम कैरेक्टर इनको यहां पे चाहिए। उन्होंने क्या कहा कि सर रैंडम नंबर तो आपने निकालना बताया था, रैंड बिटवीन से निकल जाता है, दो नंबर के बीच का जो रैंडम वैल्यू वो निकल जाता है। साथ के साथ अमेरिकन स्टैंडर्ड कैरेक्टर जो होता है, ठीक है, तो उसमें 65 टू 90 होता है ना, 65 से लेके 90 तक का कोड ये किसका है, 65 टू 90 कोड है ए टू जेड का, और वो भी कौन से वाले का, कैपिटल वाले का है, ए टू जेड का। तो वही चीज यहां पास कर दीजिए। यहां पे क्या पास करेंगे, यहां पे सेलेक्ट, पहले इतने दूर सेलेक्ट कर लिया उन्होंने, और यहां पे पास किया इक्वल टू कैर, और कैरेक्टर जैसे पास किया वो नंबर मांग रहा है, तो जहां नंबर मांग रहा है यहां पे पास कर दो रैंड बिटवीन, और कोड किसका पास कर दो 65, ये कैपिटल ए का कोड है, है ना, से 90, तो ये क्या करेगा, 65 से 90 के बीच का रैंडम वैल्यू है ना, तो वैल्यू के बाहर क्या चला रखा है आपने, कैर, तो उसके बीच का कैरेक्टर उठा के लेकर आएगा कंट्रोल एंटर प्रेस करके। ठीक है, कंट्रोल एंटर प्रेस कीजिए, यहाँ पे ए से लेके जेड के बीच का रैंडम कैरेक्टर आपके सामने। तो उम्मीद करता हूं आज के इंटरव्यू क्रैकर का क्वेश्चन किसी भी एक्सेल के इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए बहुत ही यूजफुल और एफिशिएंट है। अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीक फिर से किसी के इंटरव्यू एक्सपीरियंस के साथ। Thank you.